अस्सलामुअलैकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम shaljam mater बनाएंगे। तो जैसा कि मैंने कढ़ाई में एक कप ऑयल का डाल लिया था, दो छोटे प्याज लेके छील लिए थे मैंने और तीन चार गठियाँ मैंने लहसुन की छील ली थी। अब इनको गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। तो जब तक ये गोल्डन ब्राउन होते हैं उसके साथ साथ हम अपना दूसरा प्रोसेस भी करते हैं। दूसरी साइड पे मैंने एक कढ़ाई रखी है, बिल्कुल साफ़ सादा, इसमें मैंने कुछ नहीं डाला। इसमें जो शलजम है ना उनको मैंने छील के बारीक बारीक काट लिया था, वो डाल देती हूँ। और इसको ऐसे ही सादा ही ढाँप देते हैं, कुछ नहीं इसमें डालना। तो जब तक हमारा तड़का तैयार होगा तब तक ये हमारे शलजम भी अच्छे से गल जाएंगे। और ये ऐसे पकाने से बहुत मज़े के भी बनते हैं और बहुत आसानी से भी बनाए जाते हैं। तो तड़के में डाल के तो इसको इसकी बुनाई करें, फिर इसको पानी डाल के इसको गलाएं तो बिल्कुल भी इसका टेस्ट नहीं रहता। तो ऐसे बनाएंगे तो बहुत ही मज़े के बनेंगे, एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो जैसा कि हमने प्याज़ों को गोल्डन ब्राउन होने शुरू हो गए हैं, इसको थोड़ा सा मज़ीद और गोल्डन ब्राउन करेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी लगा के दम पे रख देंगे। दरमियानी आंच पे इसको गोल्डन ब्राउन करना है। अगर हम तेज़ आंच पे इसको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे तो ऊपर से हो जाएंगे, अंदर से लहसुन जो हमारा कच्चा रहेगा तो जो जल्दी गलता नहीं है। इसको हम दरमियानी आंच पे हमने गोल्डन ब्राउन किया है, आप देख सकते हैं। तो सात से सात से आठ मिनट लगते हैं ऐसे ब्राउन करते हुए। तो बहुत ही मज़े के ये बन का मसाला हमारा तैयार होगा। तो इसमें थोड़ा सा पानी लगाती हूँ मैं और इसको ढक देती हूँ। तब जब तक ये इसमें तड़के की आवाज़ आनी शुरू नहीं हो जाएगी तब तक पानी भी खुश्क हो जाएगा, फिर हमारे तड़के की आवाज़ भी आएगी। फिर हम इसको आपको आगे दिखाते हैं। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे डाब हमने 10 से 15 मिनट पकाया ढक के। तो आप देख सकते हैं पानी खुश्क हो गया है बिल्कुल, और हमारा लहसुन और प्याज जो अच्छे से गल गया है। तो अब इसमें एक बड़ा चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट बनाया है वो डाल लेते हैं। एक दो मिनट इसको भी फ्राई करते हैं, उतनी देर हम अपने शलजम भी चेक कर लेते हैं गले के नहीं। तो यहाँ पे देखें बिल्कुल हल्की आंच पे हमने ऐसे शलजमों को रखना है। अगर तेज़ आंच पे रखेंगे तो ये नीचे भी लग सकते हैं। तो हमने बिल्कुल हल्की आंच पे रखा था। ये देखें शलजम हमारे अच्छे से गल गए हैं। तो इसको ठंडा होने देते हैं थोड़ी देर। उतनी देर हम अपने तड़के में जो अदरक डाला था वो एक दो मिनट में के लिए हमने भून लिया है। अब इसमें सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट मैंने डाल दिया है। टमाटर मैंने नहीं डाला क्योंकि मुझे पसंद नहीं है टमाटर, इसलिए मैं बहुत कम टमाटर यूज़ करती हूँ, तो इसलिए मैंने नहीं डाला। आप यहाँ पे टमाटर भी डाल सकते हैं। तो मिर्चें डाल के एक टीस्पून मैंने ज़ीरा लिया साबुत, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी ली है। तो ये डाल देती हूँ।
तो यहाँ पे हमने मसालों को अच्छे से भूनना है क्योंकि मिर्च का कच्चापन ख़त्म करना होता है, इसलिए हमें चार से पाँच मिनट भूनना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए हमारे थोड़े से ठंडे हो गए। अब इसको हम जो कुंडी डंडे वाला डंडा होता है उसके साथ अच्छे से कूट लेंगे, मिक्स कर लेंगे। कूटने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मिक्स ही करना है। तो हमने मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लहसुन कुछ कुछ नज़र आ रहा है, इसको भी हमने तेज़ तेज़ चम्मच हिला के अच्छे से मिक्स करना है ताकि अच्छे से मसाला बन जाए। ये देख सकते हैं आप, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाला अच्छे से बन गया है। अब मैं इसमें मटर डाल देती हूँ। तो ये मौसम के मटर हैं, इस मौसम में जो मटर हैं वो बहुत जल्दी गल जाते हैं, बेमौसमे हों तो वो जल्दी गलते नहीं हैं। तो ये तो मौसम है इसलिए ये जल्दी गल जाएंगे। हम इसको एक से दो मिनट इस मसाले में भूनेंगे, फिर हमने जो मिक्सचर तैयार किया है शलजम का वो डाल देते हैं। ये देख सकते हैं हमने डाल दिया। सिर्फ हमने अब इसको मिक्स करना है मसाले में, और जो कढ़ाई में हमने इसको बनाया है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के जो सा लगा लुगा होगा वो भी उतर जाएगा और इसमें डाल देंगे, और जो मटरों की रही कसर है वो भी गल जाएगी। तो ये देखें हमने कढ़ाई में पानी डाल के उसको डाल लिया है, सिर्फ थोड़ा सा, हाफ से भी हाफ कप है, तो मैंने डाल के इसमें डाल दिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए दम पे रखेंगे। हमने ज़्यादा पानी नहीं डाला, आप देख सकते हैं बिल्कुल कम पानी डाला है। सिर्फ मटरों को थोड़ा सा गलाना था, थोड़े से ये पका लिए थे हमने, भून लिए थे। अब हम इसकी थोड़ी जो कसर रहेगी वो गला लेंगे, फिर हम इसमें सब्ज़ धनिया डाल के इसको सर्व करके देंगे। तो ये देखें ऑयल भी ऊपर आ गया है, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ऑयल ऊपर आ गया है, हमारे मटर भी गल गए हैं। अब हम इसके ऊपर सब तीन, सॉरी ये मैं बताना भूल गई, हमने तीन टीस्पून जो हैं छोटे वो चीनी के डाले थे। अब यहाँ पे गुड़ भी डाल सकते हैं, शक्कर भी डाल सकते हैं, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है शलजमों का। आप एक बार डाल के ज़रूर देखें। तो मैंने डाल के मिक्स करके ऊपर मैंने धनिया डाल दिया था। एक दो मिनट के लिए हम मज़ीद दम पे रखेंगे क्योंकि हमने चीनी अभी डाली है, उसका जो पानी होगा वो खुश्क हो जाएगा। ये देख सॉरी ये देखें मज़ेदार से हमारे shaljam mater बन के तैयार हो गए हैं। अब डिश आउट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें बहुत ही मज़े के बन के तैयार होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।